तुम्हारे साथ मजाग हुआ? हाँ, जब मैंने अपनी स्लियेच वाली कॉस्ट्यूम अच्छे से थोकर सुखाई थी तब मुझे वो सुखने के मात पूरी फटी हुई मिली मेरे साथ भी ऐसा हुआ, इसे ने मेरी पीचे एन का पिंजरा नीचे जमीन पर पैख दिया था मेरे साथ भी, कोई हमारे लिवेंग रुमे आकर हमारे बहुत बहेंगे वाले केक खा गया ये तो बहुत गलतात है आखिर वो कौन है जो ये सब कर रहा है बस एक बार वो मेरे हाथ कर जाए, फिर देखना में उसके साथ क्या करता हूँ ज़रा एक मिनट रुको, अजर बट केक की है तो इसका मतलब तुम सब डोरे मॉन पर शक करेंगे हो दूरा केक की बात है तो वो डोरे मॉन ही होगा दूरे मॉन कभी भी ऐसा कोई भी गलत काम नहीं कर सकता सही कहां तुमने अगर ऐसी बात हो तो इस बात के सबुत देदो सबुत तो नहीं है पर देखा, मैंने कहा ठाला ये सब डोरे मॉन ने किया है तुम दोर्नों पहले थो और देखना कि असली दोशी का पता मैं लगा कर ही रहूंगा और मैं ये बात साबित करूँगा ठीक है नो बिता अगर तुम असली दोशी को नहीं पकड़ पाए तो उसके बात मैं तुम्हें ठीक है वो लोग दोरे मॉन पर शक कैसे कह सकते हैं जियान और सुनियों दोनों गलत है डोरे मॉन तो बस देखने में ही ऐसा लगता है लेकिन वो जब्मेदार और दूसरों की मदद करने वाला अच्छा रुगोट है काने का टाइम हो क्या है मैंसे मॉमो चैन के साथ मिलकर काऊंगा मुझे बहुत कुश ही हो रही है किस बात के खुश ही हो रही है अब अब बूम है बस यह क्या है यह पीछे बाले पायर की सेनरी है इस ग्याजट में हम किसी भी तरे के पौदे के अंदर जा सकते है हम पौदे के अंदर जा सकते है एक इस्पेरिमेंट की मदद से पता लगाया क्या है कि पौदे की पत्तियों में भी आख्यों होती है और यह भी पता लगाया क्या है उन पौदों को गादे सराए जाते हैं तो वो जल्दी बड़े होते हैं अरी वाँ इस ग्याजट के मदद से हम किसी भी पेड या पौदे की फीरिंस को अच्छे समय सोथ कर सकते हैं चोटे पौदे से लेके फड़े बेड़ों तक ये ग्याजट सारी चीज़र अब्जरफ करने के लिए बना हैं ये तो बहुत अच्छी चीज़ है अरी वाँ बेरी लेकिन हम किसी चीज़ को छूड़ नहीं सकते हैं अरे डोली सुरो डोली माँ क्या ये सच में किसी भी पौदे के अंदर जा सकता है तुम किसे भी पौदे के पत्तियों में जा सकते हो जिसमें भी जाना जाते हो यह हमारा कानन है यह हमारी पजीचे के पेड़ में चला गया है यह तो फार मतितार है संके मता रहा है बिल्ली लिलो मॉमो चान मुझे जाने हो का मॉमो चान मैंने बाता किया तो कि मैं उसके साथ स्ट्रॉबलीज का हूँगा मैं चलता हूँ आराम से जाना यह तो बहुत अच्छा गैजित है यह जगल का हो सकता है यहां की पत्ती तो लाल और फीली है यह बहुत से रहे क्या बात है चलो कुछ आ ट्राइ करता हूँ यह भी जंगल है इस बहुत सुद्धा पीक है यहां सबकर कितना मज़िदार है चलो दूसरा ट्राइ करता हूँ यह कहां का हो सकता है मैं समंदर के अंदर हूँ अच्छा तो यह सीवेर है ऐसा लग रहा है कि मैं मज़ी बन गया हूँ मैं तो डरी गया था इस गैजित से तो हम बहुत सारी चीज़े देख सकते है आईडिया इस गैजित की मदद से मैं डोरी मॉन को निर्दोश थाबिद कर सकता हूँ सबसे पहले मुझे सबूत ही कठा करना होगा सबसे पहले अगर वो दोशी आपे फिर से आता है तो डिटेक्टिम नोबिता वो सस्की दोशी को पकड़ कर ही रहेगा और टोरी मॉन पर लगाई सारे इजान जूटे साबित कर देगा तो सबस्के पहले प्रियान के घर से शुरू करते हैं को मैं गुर्ण का अगर एं दोसे इता है किस्त्रोबडी तेस्टी होंगी दोरी मॉन पर बहुत सारे जेज और यदो पले के तोरी मॉन बहुत सारे तेस्टी फाल है दोरी मॉन बहुत एक्साइटेड है लेकिन कपडों को कुछ नहीं है हुआ है यह नहीं हो सकता डोरी मॉन दोशी नहीं हो सकता है अब मैं सुनियों के घर जाता हूं यह तो डोरी मॉन की आवाज है यहां से मुझे साफ नहीं दिख रहा है यह तो सुनियों के बिल्ली चीरू-चीरू है ना बिल्ली तौफ़ा दे रही है लगता है सुनियों के घर की बिल्ली भी बहुत समझदार है जरु रखो मैं बसा भी आया दोरी मॉन अचानक कहां चला गया यह आवाज कैसी है क्या दोरी मॉन तुम मैं मैं यह बात में वाभी ले जूँगा रुको यह नहीं हो सकता लेकिन दोरी मॉन अपने आप जाकर उस मचली को लिए आया अरे नहीं इसा कभी नहीं हो सकता है बुक कभी चुली नहीं कर सकता है अपका शुक्रिया आंटी हम दो चल्दी पाँच आएंगे दोरे मौनिया पर मज़े कर रहा है उसे पदा भी नहीं सब उस पर शुक्त रहे हैं अरे अगर तुम्हें काटे लग गए तो तुम्हें चलने में तकलिया होगी मैं हटा देता हूँ अरे नहीं यह जूटे दूरे मौनिया दोशी है तुम्हें सब यहां कैसे नोबिता तुम्हेरा टाइम पूरा हुआ तुम्हें अभी खुद अपने मौ से कहा कि दूरे मौनिया दोशी है अभी तड़ कन्फॉर्म भी हुआ है तुम्हें दूशी को बचा रहे हो यह बहुत गलत बात है तुम्हें तयार हो नोबिता किस बात के लिए जियार अगर टोर्यों ने यह सब किया है तो नोबिता भी इसका जिम मेंदार है नए अरे बैसे यह क्यों है मैं कहते हैं रुख जाओ मिया हुआजी जुटा मुख जओ रुपा मेरी पीछे है चो Nine चो यह सब सुन्यो बता ये सब क्या है लेकिन ये सब इसे वो सकता है मतलब ये सब कुछ अरे ये मेरा घर है सुन्यो की बिल्ली तुम्हारी पिल्कों तुम्हें चेरू चेरू अच्छा तो वो तुम्ही थे जिसने अमारा सारा महेंगा नाश्टा खा लिया और उस दिन भी तुम्ही थे जो डोरा केक खा गए बताओ मुझे यह से तुम और कर भी क्या सकते हो अच्छा हुआ डोरी मौन पर लगे इर्जम गलत थाबित हुए मैंने आज बहुत थे स्वाबिरी स्वाइब और मौन जानी बहुत कुछ थे पागयार को अधेट के देन नाम जाया तो केस को ना बताओ तुम्हा जानक इन पौदो को पानी देरे हो इसले मुझे पौदो का ध्यान रखना चाहिए और ये इनका इनाम है केस हो जाने के लिए बताओने ज़रूरी बात क्या है जल्दी क्या है बताता हो रुख जाओ तुम्हें प्यास लगी है अब जब तुम्हें पूछा ही है तो मुझे लगता है कि हमें कुछ पी लेना चाहिए आप सभी का स्वागत है तो पताइए आपके क्या हर्प कर सकता हूँ हाँ हम सब कुछ पीना चाहते हैं तो हमारे लिए प्लीज को ड्रिंक लेकर आईए उसे हिंदी समझ आती है ये कौन है सुन्यों ये सॉमलियर है मेरे पापा के नए एंप्लॉई सॉमलियर वो लोग होते हैं जो बड़े बड़े और भेंगे रेस्टरांट्स में काम करते हैं ये लोगों को खाना तो परोस्ते ही है साथ में लोगों को ड्रिंक्स चुनने में भी मदद करते हैं तो ये लोग ड्रिंक्स चुनते हैं क्या तुम्हें पता है दोस्तों इने म तेरे पापा ने मेरे जूस को सेलेक्ट करने के लिए रखा है हमारे गर में और भी कई सारे सॉमलियर्स हैं अब मेरी बात सुनिए शिजू का अच्छा सा जूस ले आईए प्लीज जी अभी लाता हूँ मैं अच्छी तरह से जानता हूँ कि इनका पसंदीदा जूस कौन सा है ये किस तरह का जूस है इस जूस को पीने के बाद आपको ऐसी राहत मिलेगी कि आप इन गर्मियों को भूल जाएंगी ये बहुत ही ठंडा और एकदम ताजा है सुन्दी में बहुत अच्छा लग रहा है मैं यहीं पियूंगी जी अभी लाता हूँ ये तो बहुत अच्छा है सहीगा आखिर तुम लोग इस मामूली जूस से इतना खुश क्यों हो रहे हो ये प्रीमियम जूस एकच्छे से बनाया हुआ कमाल का मिश्रण है जो की ताजे संतरों से बनाया गया है उम्मेद करता हूँ ये जूस आपको पसद आया होगा ये दुनिया की खास चीजों से ही जूस बनाते हैं समये तुमनों पिता पर तुम्हें ये कहने के क्या ज़रूरत थी मैं क्या करता हुचूस बहुत ही अच्छा था तुम मेरी दूस सुने डुरेमान प्लीज मेरी मदद करें क्या कहां तो सब लोग तो पैर में घर आ रहे हैं ये सब इतना असान नहीं होगा एक मिनिट मैंने सुना है कि फ्यूचर की डेपार्टमेंटल स्टोर में रोबोट्स किराए पर मिलते हैं मैं सही कह रहा था साथ ही साथ मैंने ये भी सुना है कि इसे मुख्ट में प्राइब कर सकते हैं पता नहीं कहा रहा है क्या इतनी जल्दी दूरी आ जाएगा सब कुछ चुन्मे में आपकी मदद कर सकता हूं सब्सक्राइब करने के लिए हमें स्नाक्स लाकर दीजिए हमने अभी लाच नहीं किया कुछ हलका ही खाएंगे जी अभी लाता हूं मेरे पास सब कुछ है ये इसने खलका तो है ही साथी नर्म है और इसका स्वाथ भी बहुत ही निराला है क्या आपको डोना केक्टा फ्रीमियम स्वाथ बसंद आया बताईए मुझे उमीद है बसंद आया होगा तुम कितनी अच्छी हो कितनी प्यारी हो इसमें तो बीन जाम ही नहीं है इसी वजहां से तो ये इतना हलका होता है अच्छा नहीं लग रहा मैं जो ये प्रेमियम क्वालिटी का हो एक नम तरो ताजा कर दे जैसा आप लोग कहें मेरे पास सब कुछ कमाल का है पताईए ऐसा जूस कैसा रहेगा जो आपको तास्की से भर दे और ऐसा लगे कि ठंडी हबा का जोक आया हो क्या बोलना है बिल्कुल ऐसा जैसे की सदन प्रांच से आया हुआ ठंडी हवा का कोई छोका हो दर्या है शिदुका को ये कितना अच्छा लगेगा अच्छा लग रहा है वनी भी एक तो ये लीजी आपका जूस ये तो नॉर्मल जूस है अधी हवा का छोका तो नहीं आया यहां से आएगा हवा का छोका माम इसके लिए बहुत आटेंगी नूबिता तुम्हारा फोन आया है हां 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 है हेलो मैं नूबिता हूँ तो क्या हम सब लोग आ जाये थे सुनियो अभी नहीं कुछ देरबान चीक है मैं समझ गया हम आ रहे हैं अरे सुनो ना जूस भूल जाएगे कुछ कहाने के लिए बंगाएगे वो बसाने ही वाली है ठीक है जैस आपका है मेरे पास सब कुछ का माल का है तो बताइए क्या आप बाहर के नजारे के साथ कुछ स्मोक फिलिंग की सुगंद से बराब रेड़ खाना पसंद करेंगे रेड़ करता हूँ आपको पसंद आएगा बाहर का नजार तुम्हे क्या लगता है हमें भरुज़ा करना ही होगा डूरी मौन आकर यह कहा जा रहा है जरा रुकिए यह लिए अरे यह क्या है मुझे तो कुछ अजीब सा लग रहा है तो लीजे यह रहा अरे तुम अपने सौमिलियर को साथ क्यो लाए हो मुझे पता था तुम्हारा लंच अच्छा नहीं होगा इसलिए मैं इनको साथ ले आया मैं अब सभी को बताना चाहता हूँ कि मैं आपके लिए कैसा मैन्यू तयार किया है इस मैन्यू में सबी चीजे बहुत ही कमाल की है उम्मीद करता हूँ कि आपको बहुत ही पसंद आएगे खाना इतना लजीज होगा कि आप लंगलिया चाड़ते रह जाएगे यह सब सुनके ही मूँ में पानी आ रहा है तुमें खाने तक का इंतिजार करना चाहिए अच्छ में मेरा मूसब खाने का बहुत मन है बेवज़ा हमारा और ये लंच बहुत ही खास होगा क्योंकि इसमें दुनिया की बहुत अच्छी चीजे होंगी हम इसे कभी भी नहीं जीज़ सकते अब आप की बारी है अपने लंच के बारे में बताईये ठीक है जैसरा लंच मेरे पास बाहुत कुल कमाल का है ये है कमाल का खास्ट दौर पर आपके लिए बना एक बहुती हुन्दा लंच और इस लंच को खाने के बाद आप आपाद करेंगे मुझे नहीं लगता क्योंकि मेरा जो लंच है वह वाके कमाल का है मैं चल चल कर बहुत इतना चुगा हूँ कोई मुझे बताएगा कि आखिरम कितना दूर जाने वाले है तो आ गई आपकी मंजिर पर रास्ता तो खत्म हो गया है तो आजाएए मेरे साथ क्या आप सभी को पता है कि एक अस्ली ख़ाने की खासित क्या होती है उसकी खासित होती है उसके अढ़र का लिए गया लोले वाला रत नदु हाँ पिल्कुल उसके अंदर का चम चमाता हुआ हीरा जिसे हर कोई पाना चाहता है मैं भी कमाल है क्या ये सब अस्ति में होगा जी हाँ क्या आप नीचे उतरेंगे जाना मेरे लिए रुखे जो अगला खजाना है वो समंदर का खजाना है और ऐसे नंकीन स्वाथ से भरा हुआ है कि आप सागर की लहने महसूस करेंगे लेकिन ये समंदर का खजाना रेविस्तान में क्या कर रहा है हमें पहुँचने में और किसी देर लगेगी मुझे बहुत भूख लग रही है जब आप अपने उस खजाने तक पहुँचेंगे तब आपको मिलेगा स्वाथ का एक सीक्रेट खजाना अपने दोस्तों के साथ हम खाएंगे तो सब साथ में ही खाएंगे लुपिता हिम्मत मत आना क्या आप एक तमाल के लंच का मजा नहीं लेना चाहते हैं अज़ा है अज़ा है अज़ा है कि जगा तु कमाल की है इतना कॉप्सोरत है आप सभी को बहुत ही द्मूग लगी है और आप सभी लोगों ने बहुत इंतजार किया है तो यह रहा आप सभी के लिए वो खास लंच क्या अखिरकर पता नहीं क्या होगा मजा लीजी अस लंच का यह तो बस अपले हुए चामद के लड़ियों और पानी है क्या आपने यह खिलाने क्ले हमें इतना चलवाया बस तुछ से और से नहीं होता सच में यह तो असली स्वात का सीक्रेट खजाना है जैसे कि कोई हीरे का टपा और इसके अंदर का यह बादाम सच में हीरे जैसा है मैं देखता हूं इसके अंदर क्या है अरे वाँ समंदर की गहराई से निकाली हुई सब्सिया इसका स्वात मुझे जलपरी जैसा मैं सूस करा रहा है मज़ा है क्या पाग है अनू बताव यह इतना अच्छा है कि मेरे आज़ी रुकी नहीं रहे है यह पारी भी कितना अच्छा है तंदा तंदा इस खाने के स्वादिश खूने के वीचे बस एक ही राज है और उत रास में छिबे हुए हैं मेरे बड़या मसाले महिंगे से बहिंगे मसाले मी ऐसा कमाल का सूब नहीं दे सकते आप बाकी कमाल के हैं आपका शुक्रिया यह हमें अद्रिक वाली चाए मिल सकती है प्लीज जी बिलकुल मेरे पास है कुछ कमाल का बस आप लोग मेरे साथ बने रहिए एक अची गर्ब चाय का मज़ा लेने के लिए आपको ठंड का अंदाजा भी नहीं होगा मैं जम क्या में जे ये सामीलियर बिलकल पसंद नहीं